हाई दोस्तों मैं हूँ आपके साथ यासमी बॉलिवुड के दबंग सल्मान खान हमेशा ही अपने फैंस को खुश करने का कोई ना कोई मौकार धून निकालते हैं वही अब एक बार फिर उन्होंने कुछ ऐसा कर दिया है जिससे ना सिर्फ बॉलिवुड इंडस्ट्री बलकि साउथ की इंडस्ट्री भी सुनकर जूम उठेगी हाली में हमने आपको ये बताया था कि प्रभास की मच अवीटिट फिल्म साहो आने वाले इस 15 ओगस्ट तो रुलीज होने वाली है जिसकी टक कर सीधा अक्षय की मिशन मंगल और जौन की बाटला हाउस से होगी वही अब इस फिल्म से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आई है रिपोर्ट्स की माने तो प्रभास की इस फिल्म में दबंग खान की एंट्री होने वाली है बताते कि मेकर्स ने सल्मान को अज़र गेस्ट अपिरेंस के लिए अप्रोच किया है और मेकर्स को या आइडिया खुद फिल्म के ही अक्टर नील नितिन मुकेश ने दिया है जिनके सल्मान के साथ काफी अच्छे संभंध है दोनों ने फिल्म प्रेवरत अंधन भायो में साथ काम किया था आपको बता दे चलें कि फिल्म साहो में नील नितिन एक इंपॉर्टेंट रोल में नज़र आएंगे फिल्म के पोस्टर्स और टीजर्स भी रिलीस किये जा चुके हैं साथ ही फिल्म की शूटिंग भी लगब हो ही गई है बात करें इस फिल्म की तो प्रभास के अलावा फिल्म में शृधा कपूर, मंदिरा वेदी, जैकी शौफ, महेश मांजरेकर, चंकी पांडे जैसे स्टाल्स भी नज़र आएंगे सुजीत की डिरेक्शन में बनी इस फिल्म को 300 करोर के भारी भर कम बजट में बनाया जा रहा है साथी फिल्म को हिंदी, तेलगो और तमिल भाशाओं में रुलीस किया जाएगा वेल देखने वाली बात तो अब यह होगी कि साहो में कैमियो करने के मेकर्स के इस ओफर को सलमान मानते है या नहीं अगर ऐसा होता है तो यह सलमान के फैंस के लिए किसी ट्रीज से कम नहीं होगा वैसे आप सलमान को प्रभास की फिल्म साहों में देखना शाहते हैं या नहीं हमें कमेंच करके ज़रूर बताएं अप्रेख्ट अप्रेख्ट प्रेख्ट टॉवरंगा खेखना याँ आप साथ में अप्रेख्ट ईप्रेख्ट टॉज़ आप। पस्ठेक कमाल झाल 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 झाल